मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan जीके के पच्चीस बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में राजीव गांधी ग्रामीण एल पी जी सेवा कहां से प्रारंभ की गई थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में प्रश्न बन चुका है कि Rajasthan के अंदर राजीव गांधी ग्रामीण एल पी जी सेवा जो है कहां से, किस जगह से, किस जिले से प्रारंभ की गई थी? तो ये सीकर जिले से प्रारंभ की गई थी। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan में खोलरा किस जनजाति का निवास स्थल है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Rajasthan के अंदर जो कि खोलरा किस जनजाति का निवास स्थान माना जाता है? तो कथोड़ी जनजाति का। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना का प्रारंभ हुआ था। मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना का जो प्रारंभ है वो कब हुआ था, किस सन के अंदर हुआ था? आप जानते हैं हमने पिछले वीडियो में बात की थी मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना। देखिए ध्यान दीजिएगा, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जांच योजना और दवा योजना दोनों अलग अलग डेट को जारी हुई, अलग अलग सन को जारी हुई थी, दोनों में आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तो यहाँ पे हम बात करें मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना जो कि दो अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह को, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, Rajasthan में हेलरू किस जनजाति से संबंधित है? Rajasthan के अंदर हेलरू जो है किस जनजाति से जुड़ा हुआ है? जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट में बताइएगा और वीडियो के अंत में ईमानदारी से बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट में दीजिएगा। तो हेलरू ग्रासिया जनजाति की एक सहकारी संस्था है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, निम्न में से Rajasthan में परमारों का प्रारंभिक शासन किस क्षेत्र में था? Rajasthan के अंदर सबसे पहले परमारों का जो प्रारंभिक शासन था वो कौन से Rajasthan के भाग में था? तो आबू के आसपास वहाँ पे परमारों का शासक हुआ करता था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, जैन आचार्य हरिभद्र सूरी का जन्म कहाँ हुआ था? जैन आचार्य हरिभद्र सूरी का जो जन्म है वो कहाँ पे हुआ था? जो चित्तौड़ में हुआ था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, निम्न में से चौहानों की वंशावली का ज्ञान कहाँ से होता है? चौहानों की वंशावली का जो ज्ञान है वो कहाँ से होता है? तो बिजोलिया शिलालेख से। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, चित्तौड़ के पार्श्वनाथ के मंदिर का निर्माण भरतपुरीय आचार्य के उपदेश से किसने करवाया था? चित्तौड़ के पार्श्वनाथ मंदिर का जो निर्माण है वो भरतपुरीय आचार्य के उपदेश से किसने करवाया था? तो जैतल देवी ने। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, निम्न में से पद्मनाथ द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है? पद्मनाथ द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है इनमें से? तो यहाँ पे देखा जाए तो कान्हड़दे प्रबंध होगा, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, Rajasthan राज्य के गठन के बाद एक जनवरी उन्नीस सौ छप्पन को राज्य में कुल कितने जिले थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में प्रश्न कई बार पूछा गया, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो एक जनवरी उन्नीस सौ छप्पन को Rajasthan के अंदर उस समय कितने जिले थे? तो छब्बीस जिले थे, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, मैं अपने डेथ वारंट पे हस्ताक्षर कर रहा हूँ, ये कथन किस रियासत के शासक था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में प्रश्न कई बार बन चुका है कि मैं अपने डेथ वारंट पे हस्ताक्षर कर रहा हूँ, ये कथन जो है किस रियासत के शासक का था? बांसवाड़ा की रियासत के शासक का था, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, संयुक्त राष्ट्र संघ के वीमेन टुगेदर अवार्ड दो हज़ार सात से सम्मानित देश की पहली महिला कौन है? संयुक्त राष्ट्र संघ के वीमेन टुगेदर अवार्ड दो हज़ार सात से सम्मानित देश की पहली महिला है वसुंधरा राजे, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, निम्न में से तारीख Rajasthan नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तारीख Rajasthan नामक ग्रंथ के रचयिता है कालीराम कैस्त, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, निम्न में से प्राप्त शिलालेखों में से सबसे बड़ी प्रशस्ति किससे मिलती है? इनमें से जो शिलालेख दिए गए इनमें से सबसे बड़ी प्रशस्ति जो है किससे मिलती है? तो राज प्रशस्ति, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, सर्वहितकारी पत्रिका बूंदी से कब प्रकाशित हुई थी? सर्वहितकारी एक पत्रिका है जो कि बूंदी से प्रकाशित की गई थी और ये जो है कब, किस समय, किस सन के अंदर प्रकाशित की गई? तो अट्ठारह सौ उन्यासी के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। और ये कहाँ से हुई थी? बूंदी से हुई। दोनों याद कीजिएगा, सन भी आपको याद होना चाहिए और स्थान भी आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, दैनिक नव ज्योति का प्रकाशन कब आरंभ हुआ था? दैनिक नव ज्योति आप देख रहे हैं जो कि इसका जो प्रकाशन है पहली बार जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, लक्कड़ आऊ कक्कड़ के नाम से किस नेता को जाना जाता है? लक्कड़ आऊ कक्कड़ के नाम से किस नेता को या राजनेता को जाना जाता है? तो जय नारायण व्यास को, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, निम्न में से सर्वप्रथम उत्तरदायी शासन की मांग उठाने वाले नेता कौन थे? <clears throat> सबसे पहले उत्तरदायी शासन की मांग उठाने वाले नेता कौन थे? तो जमनालाल बजाज, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, भरतपुर की जनता किसे शेर ए भरतपुर कह के संबोधित करती थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से कि जो भरतपुर की जनता थी वह किस व्यक्ति को शेर ए भरतपुर कह के संबोधित करती या शेर ए भरतपुर कह के बुलाती थी? तो गोकुल जी वर्मा को, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, निम्न में से किस रियासत के high court को महिंद्रा सभा के नाम से जाना जाता है? किस Rajasthan की किस रियासत के high court को महिंद्रा सभा के नाम से जाना जाता है? तो मेवाड़ की रियासत को ऑप्शन सॉरी मेवाड़ रियासत के high court को, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, ब्रिटिश सरकार ने जैसलमेर के साथ नमक संधि कब की थी? ब्रिटिश सरकार ने जैसलमेर के साथ में जो है नमक संधि किस सन के अंदर की थी? अट्ठारह सौ साठ में, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, अट्ठारह सौ तीस ईस्वी में किस राज्य में सती प्रथा में प्रतिबंध लगाया था? अट्ठारह सौ तीस ईस्वी में किस राज्य में सती प्रथा में प्रतिबंध लगाया गया था? तो अलवर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, निम्न में से कौन सा शासक कवि, टीकाराम, नाटककार और संगीताचार्य था? इनमें से कौन सा शासक है जो कि कवि भी है, टीकाकार भी है, नाटककार भी है और संगीताचार्य भी है, जो कि है महाराणा कुंभा, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, गोरा व बादल वीर राजपूत योद्धाओं का संबंध किससे है? गोरा व बादल वीर राजपूत योद्धाओं का जो संबंध है वो चित्तौड़ से है, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, वागीश्वरी के नाम से कौन जानी जाती है? वागीश्वरी के नाम से कौन जाना जाता है? तो रमाबाई, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने, इसका आंसर आप लोग कमेंट में जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो अभी आप लोग कोशिश जरूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। स्वतंत्रता सेनानी व शहीद सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? स्वतंत्रता सेनानी और शहीद सागरमल गोपा जो कि बहुत फेमस है, वो कहाँ के निवासी थे? सही उत्तर आपको कमेंट में दीजिएगा और ये भी दीजिएगा पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट में बताना। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आपको डेली Rajasthan जीके के ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलते रहेंगे। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। And thank you and best of luck, और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर भी कर देना। Thank you.